साथियों, इस किताब की भूमिका में Bhartruhari जी ने लिखा है कि Dr. Harekrushna Mahtab जी वो व्यक्ति थे जिन्होंने इतिहास बनाया भी, बनते हुए देखा भी और उसे लिखा भी। वास्तव में ऐसे ऐतिहासिक व्यक्तित्व बहुत विरले होते हैं। ऐसे महापुरुष खुद भी इतिहास के महत्वपूर्ण अध्याय होते हैं। महताब जी ने आजादी की लड़ाई में अपना जीवन समर्पित किया, अपनी जवानी खपा दी, उन्होंने जेल की जिंदगी काटी। लेकिन महत्वपूर्ण ये रहा कि आजादी की लड़ाई के साथ-साथ वो समाज के लिए भी लड़े। जात-पात, छुआछूत के खिलाफ आंदोलन में उन्होंने अपने पैतृक मन-, पैतृक मंदिर को भी सभी जातियों के लिए खोला। और उस जमाने में आज भी एक स्वयं के व्यवहार से इस प्रकार का उदाहरण प्रस्तुत करना, ये इसको आज शायद इसको हमें इसकी ताकत क्या है अंदाज नहीं आएगा। उस युग में देखेंगे तो अंदाज आएगा कि कितना बड़ा साहस होगा। परिवार में भी किस प्रकार के माहौल से इस निर्णय की ओर जाना पड़ा होगा। आजादी के बाद उन्होंने ओडिशा के मुख्यमंत्री के रूप में बड़े-बड़े फैसले लिए। ओडिशा के भविष्य को गढ़ने के लिए अनेक प्रयास किए। शहरों का आधुनिकीकरण, पोर्ट का आधुनिकीकरण, स्टील प्लांट, ऐसे कितने ही कार्यों में उनकी बहुत बड़ी भूमिका रही। साथियों, सत्ता में पहुंचकर भी वो हमेशा पहले अपने आप को एक स्वाधीनता सेनानी ही मानते थे और वो जीवन पर्यंत स्वाधीनता सेनानी बने रहे। ये बात आज के जनप्रतिनिधियों को हैरत में डाल सकती है कि जिस पार्टी से वो मुख्यमंत्री बने थे, आपातकाल में उसी पार्टी का विरोध करते हुए वो जेल गए थे।
यानी वो ऐसे विरले नेता थे जो देश की आजादी के लिए भी जेल गए और देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए भी जेल गए। और मेरा ये सौभाग्य रहा कि मैं आपातकाल समाप्त होने के बाद उन्हें मिलने के लिए उड़ीसा गया था। मेरी तो कोई पहचान नहीं थी, लेकिन उन्होंने मुझे समय दिया और मुझे बराबर याद है प्री लंच टाइम दिया था। तो स्वाभाविक है कि लंच का समय होते ही बात पूरी हो जाएगी। और लेकिन मैं आज याद करता हूँ, मुझे लगता है दो ढाई घंटे तक वो खाने के लिए नहीं गए और लंबे अरसे तक मुझे बहुत सी चीज़ें बताते रहे, क्योंकि मैं किसी व्यक्ति के लिए एक सारा रिसर्च कर रहा था, कुछ मटेरियल कलेक्ट कर रहा था, इस सिलसिले में मैं उनके पास गया था। और मेरा ये अनुभव, और मैं कभी-कभी देखता हूँ कि जो बड़े परिवार में बेटे संतान पैदा होते हैं, और उसमें भी खास करके राजनीतिक परिवारों में, और बाद में उनके संतानों को देखते हैं तो कभी-कभी प्रश्न उठता है कि भाई ये क्या कर रहे हैं। लेकिन भर्तृहरि जी को देखने के बाद कभी नहीं लगता है। और उसका कारण हरेकृष्ण जी ने परिवार में जो शिस्त, अनुशासन, संस्कार, इसको भी उतना ही बल दिया, तब जाकर के हमें भर्तृहरि जैसे साथी मिलते हैं।